प्रियंका गांधी को कॉंग्रेस का महसची बना दिया गया है और उनको पूर्वी उत्तर प्रदेश का पिरभारी भी बना दिया गया है आज हम प्रियंका गांधी और मुलायम सिंग यादव के बारे में बताएंगे कि प्रियंका गांधी भी मुलायम सिंग की राहा पर चल पड़ी है अब आप सोच रहे होंगे कि एक तरफ कॉंग्रेस की महासची प्रियंका गांधी और एक तरफ कहां समाजवादी पार्टी के संग्रक्षक मुलायम सिंग्यादव इन दोनों का कहां विल्कुल मेल हैं लेकिन आम आपको बताने की कोशिश करेंगे कि कैसे प्रियंका गांधी जो है वो मुलायम सिंग्यादव की रहा पर चल पड़ी है जटका लग सकता है लोकसबा चुनाओ 2019 में प्रियंका गांधी के एंटरी के बाद चुनावी जंग बेहदी दिल्चस्प होती हुई नजर आ रही है अब जाहिर सी बात है कि उत्तर प्रदेश है उत्तर प्रदेश एक बड़ा राज्ये है असी लोकसबा सीटे आती है तो अब राजनिती इसके इर्दगिर्द ही घूमनी है तो फिर राजनिती है तो राजनिती की बात ही होनी चाहिए लोकसबा चुनाओ 2014 में राश्टिय स्वेम सेवक संग आरेसेस ने खास रणिती के तहत अब मैं आपको उस खबर से रूबरू कराऊंगा जिसको आपने भी श बजार चौदा में राश्टिय स्वेम सेवक संग ने खास रणिती के तहट गुजरात के ततकालीन सीयम नरेंद्र मोधी को बनारा संसदिय से चुनाओ लड़ाया था आरेसेस की रणिती बेहत कारगर साबित हुई थी हो पुरवांचल के साथ ही यूपी की 80 में से 73 सीटों पर बीजेपी गडबंदन का पर्चम लहराया था मुलायम सिंग यादव ने पहले ही आरेसेस की रणिती को समझ लिया था इसके लिए पच्चिमी उपी की सीटों को छोड़कर आजमगर संसदिय सीट से चुनाओ लड़ा था यादव ने अपनी सीट तो बचा ली थी लेक करते हुए कॉंग्रेस ने प्रियंका गांदी को पूर्वी यूपी की कमान सौपी है यानि साफ तो पर का जा सकता है कि उनको कमान सौपी है और जिस तरीके से बीजेपी के पिरभाव को कम किया जा सके उनको ये कमान सौप कर पूरी तरीके से मुलायम सिंग यादव की रह जटका तो लगने वाली बात है क्योंके कॉंग्रेसी इस वक्त काफी अकरामक मुद्रा में है राहुल गांधी राफिल मामले पर मोधी सरकार को घेरे हुए हैं तीन राज्यों में जीत हुई है और फिर उसके बाद प्रियंका गांधी का आ जाना वो कहीं न कहीं कॉंग्रेस के लिए एक अलग तरीके की संजीवनी की बूटी की तरह काम कर रहा है और खासकर के बीजेपी के नेता जो आजकल ये भी बड़े अपने आप में एक अच्रच कर देनी वाली बात है कि कैसे बीजेपी के नेता आजकल अस्वस्त चल रहे हैं वितमंत्री अरुजेटली भी नियोर्क में अपना इलाज कर रहे हैं अमिजशा की भी दो बार तब्ध खराब हो चुकी है और गोवा के मुक्यमंती मनौर पारिकर भी विमार चल रहे हैं और काफी ऐसे नेता हैं बीजेपी के जो बैकबॉन हैं बीजेपी की वो अस्वस्त चल रहे हैं और जिससे कहीं कहीं बीजेपी को थोड़ा सा जटका लगा हुआ है कि आखर वो रणनिती बनाए तो बनाए कैसे क्योंकि अरुन जेटली जो है वो एक ऐसे हैं जो कहीं न कहीं बीजेपी की रिड़ की हड़ी माने जाते हैं और वही अगर अस्वस्त हो चुके हैं तो फिर आखर कैसे प्रियावती और अकलेश आदव ने पहलेहीं गडवन्दन करें कांगर्स को महागडवन्दन से बहार कर दिया है और कांगर्स ने यूपी में अपनी ताकत दिखाने की बड़ी जिम्मेदारी प्रियंका गांधी को सौपी है और Georg गांदी की लड़निती में कांगर के तो सपाग की परिशानी बढ़ी टनी के लिए कांगरिस महार घर्वंदक्र बिल्स धी pushing घाओ भाएंगे जिकी आपध यह गाने पर जाया ओद सीभिएंगे जोड़ा कि दमनान कंजेए कांगव तो क्योंकि माया वती आखिलेश को इस बात का बिलकूल भी अन्दाजा नहीं था कि राहुल गांदी ऐसा कोई मास्टर स्ट्रोप भी खेल सकते हैं कि वो प्रियांका गांदी को ले कर आ जाएंगे लेकिन हुआ कुछ अलगी और वो प्रियांका गांदी को ले कर आ गये और प्रियंका गांदी आजाने के बाद अब कही न कहीं काफी बड़ी दिक्कत पैदा हो गई है और साती साथ अब जिस तरीके से पहले गड़ बंदन में शामिल नहीं किया गया था मायावती ने साफ़तवा पर कह दिया था कि हमारा वोट ट्रांसफर हो जाता है लेकिन उनक वोट ट्रांसफर नहीं हो पाता हमें उसका नुखसान उठाना पड़ता है 2017 के विदान सबाद चुनावों में भी अकलेश यादा हो और राहूल गांदी के बीच गड़ बंदन हुआ था उसके साथ गाना भी काफी पॉपलर हुआ था यूपी को ये साथ पसंद है बाराल यूपी को वो साथ पसंद नहीं आया था और उसके बाद अब समाजवादी पार्टी वाले मायावती मायावती गा रहे हैं अब फिलहाल तो मायावती के साथ अच्छे रिलेशन हैं अच्छे तालुकात हैं जब प्रेस कॉनफरेंस हुई थी तो अकलेश यादाव ने साफ मायावती के निए काफी सिर्दर्द हो गया है खासकर कि पुर्वांचल की सेटे क्योंके अगर प्रियंका गांधी अगर आकरामक तरीके से चुनवा परचार परसार करती हैं रैलियां करती हैं धमाकेदार भाशर देती हैं लोगों के बीच जाती हैं जैसे वो कही भी जात हैं काफी मशूर हैं तो जिससे के अब लोग के अंदर ये माना जा रहा है कि इंदरा गांधी की छवी देखते हैं लोग इंदरा गांधी मानते हैं कि उनका इंदरा गांधी का पहनने का जो पहनावा था जो इंदरा गांधी की भाशा थी इंदरा गांधी का जो पुरा त करने वाली है और जाहिर थी बात है कि कॉंग्रेस पार्टी इस वक्त काफी जद्व जहत के साथ आगे बढ़ रही है राहुल गांधी की भी इसमें हम थोड़े सी दाद देनी पड़ेगी कि कैसे राहुल गांधी ने अपने आपको साबित किया है और जिस तरीके से राहुल गांधी की एक बीजेपी ने च्छवी बनाने की कोशिश की थी उसको कही ना कहीं धूमिल करने का काम किया है राहुल गांधी ने और ये लगतार कहा जाता रहा था कि राजिस्थान में काफी विवाद हो सकता है मद्धिय प्रदेश में लेकिन उन्हें विवाद को बहुत बेहतर तरीके से सामंजश से बिठाया, वो बीच में, दोनों के बीच में इक अलग तरीके का बहुत अच्छा सामन जिससे बिठाया तो जिससे कहीं नजर आ रहा है और ये रंडिती का ही नतीजा है कि आज प्रियंका गांधी महसची बना दी गई है और साफ तो पर उनको पूर्वी उत्तर प्रदेश का प्रभारी बना कर आज कई एक तीर से कई निशाने मारे गए हैं और प् क्याम मोदी की जो स्ट्राइटीजी उसको कैसे कमजोर किया जाए कैसे उनके सिले में किले में सेंद लगाई जाए ये बात प्रियंका गांधी भी जानती है और बाराल अब चुनाओ 2019 का का काफी दिल्चस्प होता जा रहा है और आने वाला वक्त काफी दिल्चस्प होगा जैसे जैसे उम्मीद्वारों के नाम सामने आएंगे और पुरी लिस्ट आएगी सामने तो और चुनाओ दिल्चस्प होता जाएगा तो फिलाद आजके इस प्रोग्राम में इतना ही फिर हाजिर होंगे ने प्रोग्राम के साथ तब तर जुड़े रहे हो देखते रहे हैं आप लिए प्रोग्राम के सामस्कार